Hello my dear friends, कैसे हैं आप सभी लोग? स्वागत है आप सभी लोगों का RPSC ADDA के यूट्यूब चैनल पर। And this side doctor Rajat Khandelwal, मैं आप सभी स्टूडेंट्स का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। मैं स्वागत करता हूं उन सभी विद्यार्थियों का जो हरियाणा से हैं और जो तैयारी कर रहे हैं pgt commerce की, जिनको बनना है इस बार फर्स्ट ग्रेड लेक्चरार और जो पढ़ाना चाहते हैं स्कूल के अंदर इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ वाले विद्यार्थियों को, उन सभी विद्यार्थियों का मेरा बहुत बहुत सम्मान है, उन सभी विद्यार्थियों का मेरी तरफ से बहुत बहुत स्वागत है। गाइस, आप लोगों को ये पता होना चाहिए कि आज की जो हमारी क्लास है ये बहुत इंपॉर्टेंट क्लास होने वाली है उन विद्यार्थियों के लिए जो हरियाणा से है और pgt commerce की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि मैं आप लोगों का जो संपूर्ण सिलेबस है अकाउंटेंसी का, उसके चैप्टर वाइज आप लोगों को MCQs करा रहा हूं। पर लेकिन इस क्लास को अच्छी तरीके से समझने के लिए, इस क्लास की शुरुआत करने से पहले मैं आप सभी लोगों को कुछ जानकारी देना चाहता हूं और वो जानकारी आप लोगों के लिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण रहने वाली है। तो सबसे पहले मैं आप सभी स्टूडेंट्स को मेरे बारे में कुछ बताता हूं, एक छोटा सा इंट्रो मैं आपको मेरे बारे में देना चाहूंगा। My self doctor Rajat Khandelwal, और मैंने कंप्लीट किया है एमकॉम, साथ में मैंने करी है पीएचडी, वो भी कॉमर्स के अंदर। थर्टीन प्लस मेरा टीचिंग एक्सपीरियंस है और अब तक मैं एक लाख से भी ज्यादा विद्यार्थियों को ऑनलाइन और ऑफलाइन मिलाकर पढ़ा चुका हूं। अगर आप लोग हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं तो उसके लिए आपको दो बातों का बेहद ध्यान रखना है। बात नंबर एक, जिस चैनल पर अभी आप हो, जिस चैनल पर अभी आप क्लास देख रहे हो, उस चैनल को भगवान का नाम लेकर सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन पे क्लिक कीजिए। उसका रीजन ये है कि RPSC ADDA पूरे भारत का एकमात्र ऐसा प्लेटफॉर्म है जो कॉमर्स के क्षेत्र में जितनी भी सरकारी वैकेंसी निकलती है उसकी प्रिपरेशन कराता है। तो ये चैनल सब्सक्राइब करने में आपको एक परसेंट भी नुकसान नहीं होगा, ये मैं आपको दावे के साथ कह सकता हूं। सेकंड बात मैं आपको बताना चाहूंगा और वो ये है कि अगर आप लोगों ने अभी तक हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन करें। अगर आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करेंगे तो उससे आपको क्या बेनिफिट मिलने वाला है, उससे आपको बेनिफिट ये मिलेगा कि जो क्लास हम लोग यहाँ पर लेते हैं ना, उसका लिंक हम आपको टेलीग्राम पर देते हैं। इसके अलावा जिस PDF का मैं इस्तेमाल करता हूं वो PDF आप लोगों को टेलीग्राम पर मिलती है। और इसके साथ साथ और इसके साथ साथ कोई महत्वपूर्ण सूचना अगर हमको आपको देनी है तो उसके लिए भी हमारे पास आपके साथ जुड़े रहने का एक ही माध्यम है, वो है टेलीग्राम ग्रुप। इसी के साथ हम लोग आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट बात ये भी बताना चाहते हैं कि अगर आप लोगों ने देखो मन तो बना लिया, सर मन बना लिया है कि हमको तैयारी करनी है और हमको तो भाई सरकारी नौकरी को हासिल करना है, कंफ्यूज है सर कहां से प्रिपरेशन करें, कौन हमको हमारे सारे कंटेंट को प्रोवाइड करवाएगा, कौन हमें हमारे चैप्टर्स के बाद में MCQs देगा, कौन हमको नोट्स देगा, कौन हमको क्लासेस देगा, कैस कौन है ऐसा प्लेटफॉर्म, कोई है क्या? बिल्कुल है, RPSC ADDA.
RPSC ADDA ने अपनी एप्लीकेशन पर आप लोगों के लिए एक स्पेसिफिक कोर्स बनाया है जिसके अंदर आपको कंप्लीट सिलेबस हम कराएंगे, इंग्लिश और हिंदी माध्यम में आपको नोट्स देंगे, इंग्लिश और हिंदी माध्यम में आपको क्वेश्चन बैंक देंगे, वो भी विद आंसर। और इसके साथ साथ आपको ये जो कोर्स मिलने वाला है ना, ये बहुत ही रीजनेबल प्राइस पे मिलने वाला है, जो कि है वन फोर डबल नाइन। नया साल है और न्यू प्रिपरेशन ईयर है, इसकी जो मेन लागत है वो थ्री ट्रिपल नाइन है, पर लेकिन अभी आप लोगों को हैवी डिस्काउंटेड रेट पे मिल रहा है और इसका कीमत आपको अदा करनी है वन फोर डबल नाइन। तो आज ही आप अपना मोबाइल उठाएं, वन फोर डबल नाइन में कोर्स ले और अपने सपनों को पूरा करने के लिए पहली सीढ़ी को स्टार्ट कर दे। इसी के साथ मैं आपको एक लास्ट बात और बोलना चाहूंगा, चिंता मत करो, क्वेश्चन भी कराऊंगा, पर कुछ बातें होती है जो कहनी पड़ती है और हमारे पास में कहने के लिए एक ही माध्यम है, वो है यूट्यूब। तो लास्ट एंड फाइनल बात मैं ये बोलना चाह रहा हूं, आप में से कई ऐसे विद्यार्थी होंगे जिन लोगों को अकाउंट्स आती है, जिन लोगों को हो सकता है बिजनेस आती हो, जिन लोगों को हो सकता है इकोनॉमिक्स आता है, उनको डिटेल नहीं करनी, उन्हें तो केवल प्रैक्टिस करनी है। उनको प्रैक्टिस करने के लिए क्वेश्चंस चाहिए, तो उसके लिए भी आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि हम है ना आपके साथ, कहा था ना मैंने, हम हैं आपके साथ। हम लोगों ने क्या किया है, chapter wise, subject wise question series तैयार करी है। अगर आप लोगों को अकाउंट्स के थाउजेंड से भी अधिक MCQs चाहिए तो आप हमारा ये वाला कोर्स परचेस कर लो, इसमें केवल क्वेश्चन से क्वेश्चन मिलेंगे। और ये कोर्स मात्र और मात्र बताऊं कितने रुपए का है, एक डेयरी मिल्क की कीमत के बराबर, जो कि है निन्यानवे रुपए में। 99 रुपीस के अंदर आपको थाउजेंड से भी ज्यादा सब्जेक्ट वाइज क्वेश्चंस मिलने वाले हैं और इससे अच्छी अपॉर्चुनिटी आपको कहीं पर भी नहीं मिलने वाली है। तो है ना बहुत काम की बात। चलिए गाइस, तो करते हैं हम लोग हमारी आज की इस क्लास की शुरुआत और मैं आपको कराऊंगा आज हमारे इस चैप्टर के MCQs। तैयार रहिएगा और हाँ, साथ के साथ कमेंट करते रहिएगा, क्योंकि टू वे कम्युनिकेशन होगा ना तो पढ़ाने और पढ़ने का मजा ही कुछ और होता है। तो करते हैं हम स्टार्ट आज की इस क्लास को। तो सबसे पहले मैं आप सभी स्टूडेंट्स को बताऊंगा कि आज हम लोग यहाँ पर जो चैप्टर कवर करने वाले हैं उस चैप्टर का नाम है capital and revenue expenditure and receipt, जिसको हिंदी में कहते हैं पूंजीगत एवं आयगत खर्चे एवं प्राप्तियां। तो मैं आप लोगों को आज यहां पर जो क्वेश्चन कराने वाला हूं वो पूंजीगत एवं आयगत खर्चों और प्राप्तियों से संबंधित प्रश्न मैं आप लोगों को यहां पे कराऊंगा। तो आप सभी विद्यार्थियों को मैं कहना चाह रहा हूं कि देखो यहां पर जो क्वेश्चन आप लोगों के सामने है ना वो इंग्लिश में भी होंगे और हिंदी में भी होंगे, ठीक है। मैं दोनों ही लैंग्वेज में आपको पढ़ के बताऊंगा। मजा तभी आएगा जब आप लोग है ना कमेंट करके इसके आंसर देंगे, मतलब आप लाइव क्लास में आंसर्स देते रहेंगे ना तो मजा आएगा। और आप में से कोई विद्यार्थी अगर रिकॉर्डेड भी देख रहा है ना तो वो भी कमेंट में आंसर लिखे, आपका टेस्ट हो जाएगा। पहला क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा, आपको लगता है ऑप्शन ए है तो आप ऑप्शन ए लिख दो कमेंट के अंदर, फिर आप चेक कर लो कि यार वाकई में ए था कि बी था कि सी था कि डी था। तो इससे क्या होगा, आपका लाइव टेस्ट हो जाएगा और आपको लगेगा कि आप टेस्ट दे रहे हैं और ये क्लास आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगी, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन आप सभी स्टूडेंट्स के लिए तैयार रहिएगा इस क्लास के अंदर। फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा स्क्रीन पर कि इलेक्ट्रॉनिक मशीन के पुराने हिस्से को बदलने पर सोलह हजार रुपए का व्यय हुआ।
इलेक्ट्रॉनिक मशीन का कोई पुराना हिस्सा था गाइस, उसको हमने बदला है और उसको बदलने में हमारे सोलह हजार रुपए खर्च हो गए। आप इसको पूंजीगत व्यय बोलेंगे, आप इसको आयगत व्यय बोलेंगे, आप इसको स्थगित आयगत व्यय बोलेंगे या आप इसको पूंजीगत हानि बोलेंगे। अगर हम इंग्लिश में देखें तो इंग्लिश में लिखा हुआ है rupees ten thousand spent on the replacement of worn out part of an electronic machine. मतलब कि इलेक्ट्रॉनिक मशीन है, उसका हमने क्या किया, पुराना हिस्सा हमने बदला, पुराना हिस्सा बदला। तो पुराना हिस्सा बदलने का जो खर्चा है, खर्चे को आप पूंजीगत में डालोगे, आयगत में डालोगे, स्थगित आयगत में डालोगे या पूंजीगत हानि में डालोगे, इसका जवाब आपको देना है। तो मैं आप सभी स्टूडेंट्स से ये पूछना चाहूंगा कि इसका आंसर क्या है। देखो, अगर अपन ने किसी मशीन का पुराना हिस्सा बदला तो ऐसा नहीं है कि उस मशीन की एफिशिएंसी बढ़ जाएगी या उससे है ना बिजनेस में प्रॉफिटेबिलिटी इंक्रीज हो जाएगी, है ना, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो अपन इसे आयगत व्यय ही मानेंगे, रेवेन्यू एक्सपेंस ही मानेंगे। आप मेरी बात समझ रहे हैं? हम इसको क्या मानेंगे, रेवेन्यू एक्सपेंस। जैसे फॉर एग्जांपल मान लो कोई कार है, उस कार को मैंने खरीदा, उस वक्त उसका बीस का एवरेज था, ठीक है। अब मान लो कार का इंजन खराब हो गया और हमने उसके जगह नया इंजन लगाया, तो ऐसा नहीं है कि नया इंजन लगाने से कार का एवरेज बीस से साठ हो जाएगा, समझ रहे हो। कार का एवरेज उतना ही रहेगा जितनी उसकी मैक्सिमम कैपेसिटी है, तो उसे अपने को रेवेन्यू एक्सपेंस ही मानना होता है। तो अगर आपने कोई इलेक्ट्रॉनिक मशीन खरीदी है और उसका खराब हिस्सा अगर आपने बदला है और उसको बदलने में आपने खर्चा किया है, तो ये आपके लिए मान के चलिए दोस्तों आयगत व्यय कहलाएगा, हम इसको रेवेन्यू Expenditure ही बोलेंगे। तो that's why option B हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर है। ऑप्शन बी पे आप लॉक लगा दीजिए, रेवेन्यू Expenditure आयगत व्यय हम लोगों का बिल्कुल सही उत्तर रहेगा। अगला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर प्रारंभिक व्यय उदाहरण है गाइस। क्या बोला जा रहा है आप लोगों से कि प्रारंभिक व्यय उदाहरण है, तो प्रारंभिक व्यय इनमें से किसका उदाहरण है? आयगत व्यय का उदाहरण है, पूंजीगत व्यय का उदाहरण है, अस्थगित आयगत व्यय का उदाहरण है, या इन सभी का है। अगर अपन इंग्लिश में देखेंगे तो preliminary expenses are an example of, तो प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस बताओ इनमें से किसका एग्जांपल है। तो गाइस आपको पता है प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस क्या होते हैं। प्रारंभिक व्यय का मतलब होता है कि कोई भी कंपनी जब पब्लिक इशू लेकर आती है या कंपनी का इनकॉर्पोरेशन होता है, है ना, या आईपीओ आता है ना, तो उससे पहले के उससे पहले कंपनी को बहुत से खर्चे करने होते हैं। बहुत से खर्चे कैसे, जैसे प्रोस्पेक्टस बनाने के खर्चे हो गए, समझ रहे हो, अंडरराइटर्स को कमीशन देना, ये सारे खर्चे प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस के पार्ट है। और इन खर्चों को ना एक साथ हम पीएनएल से राइट ऑफ नहीं कर सकते, हमें इनको क्या करना होता है, धीरे धीरे हर साल थोड़ा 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 प्रॉफिट एंड लॉस से राइट ऑफ करना होता है। तो अगर ऐसे खर्चों को अगर हम लोग धीरे धीरे पीएनएल से राइट ऑफ करेंगे ना, तो इस प्रकार के खर्चों को अपन अस्थगित आयगत व्यय बोलेंगे, और अस्थगित आयगत व्यय को अंग्रेजी में डेफर्ड रेवेन्यू Expenditure कहा जाता है। तो इसका जो उत्तर होगा वो ऑप्शन सी होगा। ऑप्शन सी हम लोगों का बिल्कुल सही आंसर है। देखिए गाइस, आप सभी स्टूडेंट्स लाइक भी बराबर करते रहिए, कमेंट भी बराबर करते रहिए, आंसर भी बराबर देते रहिए। आप सभी स्टूडेंट्स को good afternoon, good evening, good morning, जब भी आप ये क्लास देखो मैंने आपको एडवांस में विश कर दिया है। अब आप देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर कि बैंक से कार्यशील पूंजी हेतु लिया गया मध्यकालीन ऋण।
हमने बैंक से कार्यशील पूंजी के लिए ऋण लिया है, बैंक से आप ऋण लो, ऋण लेना मतलब पैसा आना, प्राप्ति है। तो बताओ ये पूंजीगत व्यय मानोगे, आयगत व्यय मानोगे, पूंजीगत प्राप्ति मानोगे या आयगत प्राप्ति मानोगे, क्या मानोगे आप इसको? Amount receive from a bank as a medium term loan for working capital. Working capital के लिए आपने कोई टर्म लोन लिया तो आप इसको कैपिटल Expenditure मानेंगे, आप इसको रेवेन्यू Expenditure मानेंगे, आप इसको कैपिटल रिसीट मानेंगे या आप इसको रेवेन्यू रिसीट मानेंगे। तो गाइस देखो, लोन जो होता है ना वो बैलेंस शीट में आता है, मानते हो बात? तो लोन एक प्रकार की प्राप्ति है, लोन ले रहे हैं ना आप तो प्राप्ति हो गई, तो Expenditure का तो सवाल ही नहीं उठता। मतलब यहाँ पे ये पूंजीगत व्यय भी कट जाएगा, आयगत व्यय भी कट जाएगा। इधर देखेंगे तो कैपिटल Expenditure भी कट जाएगा और रेवेन्यू Expenditure भी कट जाएगा, तो व्यय का तो कोई सवाल ही नहीं उठता। अब बात आती है प्राप्ति की, मानते हो आप बात? तो ये जो प्राप्ति है ना, ये हमारी पूंजीगत प्राप्ति है। पूंजीगत प्राप्ति क्यों है? क्योंकि अपन हर साल लोन नहीं लेंगे, कभी कभार ही लोन लेंगे, तो इसी कारण से ये हमारी पूंजीगत प्राप्ति कहलाएगी, इसी कारण से हम इसको कैपिटल रिसिट बोलेंगे। तो कैपिटल रिसिट आपका इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। तो ऑप्शन सी पे आपको लॉक लगाना है, ऑप्शन सी पे आप ताला लगा दीजिए, पूंजीगत प्राप्ति, कैपिटल रिसिट। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने कि निम्न में से कौन सा पूंजीगत व्यय नहीं है, इनमें से कौन सा कैपिटल Expenditure नहीं है? तो आपको चार ऑप्शन गिवन होंगे, उसमें से मान के चलिएगा कि तीन ऑप्शन तो ऐसे होंगे जो कैपिटल Expenditure होंगे, एक ऑप्शन ऐसा होगा जो कैपिटल Expenditure नहीं होगा। तो जो नहीं होगा वो हमारा उत्तर होगा, उसकी हमको तलाश है। तो देखिए, पुरानी कार की क्रय पर चुकाया गया मरम्मत व्यय दस हजार। अगर आप कोई पुरानी संपत्ति खरीदते हो तो उसे खरीदने से लेकर उसको इंस्टॉल करने तक जो भी खर्चे होते हैं, उसको चलाने के लिए जो भी खर्चे होते हैं ना, वो सब अपने कैपिटल Expenditure के पार्ट है, बरोबर। तो आपने बताओ पुरानी कार को खरीदा और उस पर आपने मरम्मत के दस हजार रुपए चुका दिए गाइस, तो गाइस ये है ना हमारी कार की लागत में जुड़ेगा, तो इसको तो अपने को कैपिटल Expenditure ही बोलना है। नए पूंजीगत उपकरण की खरीद पर चुकाया गया एक्साइज शुल्क, कोई नया उपकरण खरीद रहे हो उस पर आप एक्साइज शुल्क दे रहे हो, ये भी आपके लिए कैपिटल Expenditure माना जाएगा। भवन सामग्री के भंडारण हेतु निर्मित अस्थायी ढांचे की लागत पंद्रह हजार। अपने को भवन बनाना है, बिल्डिंग बनानी है, बिल्डिंग बनाने के लिए मजदूरों को रहने के लिए अपने को एक अस्थायी झोपड़ा देना पड़ेगा, उसका लिए जो उसकी जो लागत आती है ना, it is also part of capital expenditure. But पुराने अवशिष्ट को हटाने हेतु व्यय, पुराने अवशिष्ट मतलब पुराना जो मलबा होता है ना, जिसको अपन हिंदी में बोलते हैं स्क्रैप, तो अगर जो स्क्रैप होता है उसको हटाने का जो खर्चा कर रहे हो ना आप, वो कैपिटल Expenditure का होगा, वो कैपिटल Expenditure नहीं होगा, उसे तो अपन रेवेन्यू Expenditure कहेंगे। इसी कारण से इसका जो सही आंसर होगा वो ऑप्शन डी होगा। इंग्लिश में अगर आप देखें, which of the following is not a capital expenditure, Option A rupees ten thousand spent on overhauling of a second hand car purchase. अगर अपन कोई सेकंड हैंड कार खरीदते हैं और उस पर अगर अपन ने ओवरहॉलिंग एक्सपेंसेस किए, it is also part of capital expenditure guys. Rupees ten thousand paid as excise duty on new capital investment. जब अपन न्यू कैपिटल इन्वेस्टमेंट करते हैं उस पर अगर अपन एक्साइज ड्यूटी का पेमेंट करते हैं तो ये भी अपना कैपिटल Expenditure है। Rupees fifteen thousand spent on construction of temporary structure for storing building material. Building material को बनाने के लिए अपन ने कोई टेम्पररी स्ट्रक्चर बनाया है तो वो भी अपना कैपिटल Expenditure का पार्ट है। But rupees ten thousand paid for removal of old waste and scrap. अगर आपको सारा वेस्ट और स्क्रैप को रिमूव कराना है, उसको हटाना है, साफ सफाई करानी है, तो साफ सफाई कराने का जो खर्चा होता है ना वो कैपिटल नहीं होता है गाइस, रेवेन्यू होता है। तो that's why option D correct answer. Option D यहाँ पे बिल्कुल सही उत्तर है, चाहे वो अंग्रेजी माध्यम में हो या हिंदी माध्यम में हो। अगला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर, भवन की सफेदी का व्यय। भवन समझते हो बिल्डिंग, बिल्डिंग पे पुताई करा रहे हो आप, सफेदी करा रहे हो, हर साल करानी होगी, आई बात समझ में, क्योंकि मेंटेनेंस में आ जाता है। तो जो खर्चा अपना मेंटेनेंस में आ जाएगा वो खर्चा एवरी ईयर किया जाएगा, और अगर वह खर्चा एवरी ईयर किया जाएगा तो उसे अपन क्या कहेंगे, हम उसे आयगत व्यय कहेंगे, हम उसको रेवेन्यू Expenditure कहेंगे। तो ऑप्शन बी सही आंसर होगा, बिल्डिंग व्हाइट वॉशिंग एक्सपेंसेस। तो बिल्डिंग व्हाइट वॉशिंग एक्सपेंसेस क्या होगा गाइस, रेवेन्यू Expenditure का पार्ट माना जाता है। अगर आप लोग नया भवन लेते हो या नए भवन पे पुताई कराते हो, नए भवन पे सफेदी का काम कराते हो, तो वो कैपिटल Expenditure का पार्ट होगा। पर ये तो क्योंकि पुराना भवन है, तो पुराने भवन पे अगर आप पुताई करा रहे हैं तो ये हमारा कैपिटल Expenditure का पार्ट नहीं होता है, रेवेन्यू Expenditure का पार्ट होता है। अगला प्रश्न आपके सामने, निम्न में से कौन सा आयगत व्यय है? निम्न में से कौन सा आयगत व्यय है? आयगत व्यय का मतलब रेवेन्यू Expenditure है। आपको चार तरह के एक्सपेंस गिवन है, उसमें तीन तरह के कैपिटल Expenditure होगा और एक आपका रेवेन्यू Expenditure होगा। तो जो आपका रेवेन्यू Expenditure होगा वो आपका सही आंसर होगा। तो इस तरह के क्वेश्चन को करने के लिए ना पहले आपको ना ये अपने मन में बोलना होता है कि क्वेश्चन वाला पूछ क्या रहा है आपसे, समझ रहे हो आप मेरी बात। ऑप्शन ए, कानून के अनुसार सिनेमा हॉल में बाहर जाने हेतु नए दरवाजे का निर्माण करने की लागत। मतलब अपने को कानून के अनुसार सिनेमा हॉल में एग्जिट डोर बनाने पड़ते हैं अपने को, तो एग्जिट डोर जो होते हैं ना वो ज्यादा होने चाहिए, नंबर ऑफ मेंबर के अकॉर्डिंग हमारे पास में एग्जिट डोर होने चाहिए। ऐसा नहीं है कि 800 मेंबर की कैपेसिटी वाला आपने सिनेमा हॉल बनाया और उसमें एग्जिट डोर आपने केवल एक ही लगाया, तो उससे क्या होगा पता है, लोगों के साथ में दिक्कत आएगी, परेशानी आएगी। तो अपने को लीगली उसके अकॉर्डिंग एग्जिट डोर उस अकॉर्डिंग रखने पड़ते हैं। तो क्या ये खर्चा आपको लगता है आयगत है? कारखाना निर्माण के दौरान चुकाया गया ऋण पर ब्याज, आपने फैक्ट्री का जब आपने क्या किया, निर्माण कराया, उस पर आप ना ब्याज चुकाओगे ऋण का, तो क्या आपको लगता है ये आपके लिए आयगत है? पुराने भवन को गिराने की लागत व नए भवन के नक्शे के निर्माण की लागत, आपको लगता है ये आयगत है? व्यापारी द्वारा मशीन का क्रय व मार्ग में क्षतिग्रस्त दस सिलाई मशीनों की मरम्मत लागत, मतलब एक बिजनेसमैन ने जिसने मशीन को खरीदा है और मार्ग में जब वो मशीनें आ रही थी तो दस मशीनें क्या हो गई, हमारी डैमेज हो गई, तो जो दस मशीनें हमारी डैमेज हो गई ना, उसकी आपसे पूछी जा रही है लागत, तो क्या आपको लगता है कि ये आपका रेवेन्यू एक्सपेंस है? बताइए क्या होगा आंसर। अगर मैं इंग्लिश में पढ़ के बताऊं आपको तो इंग्लिश में बिल्कुल अलग है बेटा, हिंदी अलग दिख रहा है मुझे और इंग्लिश बिल्कुल अलग दिख रहा है ना, दोनों में दिन रात का अंतर है। तो एक बार आप हिंदी के अकॉर्डिंग ही चलो कि बताइए निम्न में से कौन सा आयगत व्यय है। आप लोगों से पूछा है आयगत व्यय कौन सा है, ठीक है, तो आयगत व्यय आप लोगों से पूछा जा रहा है। तो गाइज आपको ये बताना है आयगत व्यय का मतलब मैं आपको वापस बता देता हूँ कि रेवेन्यू एक्सपेंसेस वो एक्सपेंस होते हैं जो हर साल होंगे, एवरी ईयर होने वाला खर्चा। तो कानून के अनुसार सिनेमा हॉल में बाहर जाने हेतु नए दरवाजे की निर्माण लागत, तो यार ये तो कैपिटल एक्सपेंडिचर है, ठीक है। कारखाना निर्माण के दौरान चुकाया गया ऋण पर ब्याज, इसको देख लो। पुराने भवन को गिराने की लागत व नए भवन के नक्शे के निर्माण की लागत, ये भी कैपिटल ही लग रहा है। व्यापारी द्वारा मशीन का क्रय कैपिटल लग रहा है। तो बेटा ऑप्शन बी हमारा बिल्कुल सही आंसर होगा, रेवेन्यू एक्सपेंस ऑप्शन बी होगा, क्योंकि ये एवरी ईयर होगा ना, हर साल होगा। निर्माण के दौरान चुकाया गया ऋण पर ब्याज बिल्कुल हमारा एक तरीके से रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है। इंग्लिश में an amount of rupees fifteen thousand spent a lawyer fees to defend a suit for claiming that the factory site belongs to the plaintiff land, तो this is a capital expenditure. इसका जो आंसर होगा वो हमारा कैपिटल एक्सपेंडिचर होगा, ऑप्शन ए पे आपको जाना होगा। अगला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर, कारखाने की जमीन संबंधी विवाद हेतु वकील को चुकाई गई पंद्रह हजार रुपए की फीस, तो विवाद है, जमीन से संबंधित विवाद है आप संबंधित, तो ये पूंजीगत नहीं माना जाएगा, ऑप्शन ए पे आपको टिक लगाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्पाद के निर्माण पर चुकाए गए व्यय, उत्पाद समझते हो, उत्पाद, उत्पाद का मतलब होता है प्रोडक्ट, उसके निर्माण पर अगर आप व्यय कर रहे हो तो आयगत कहलाएगा। अगर आप उसके निर्माण पर कोई खर्चा कर रहे हो तो वो कौन सा खर्चा कहलाएगा आपका, आयगत व्यय कहलाएगा, ठीक है, क्योंकि उत्पाद का निर्माण तो आपको हर साल करना है, तो उत्पाद का निर्माण जब आप एवरी ईयर करोगे तो ये एवरी ईयर होने वाला खर्चा हुआ, तो इसका जो सही उत्तर होगा ना दोस्तों वो आयगत व्यय होगा। हम इसको रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के नाम से जानेंगे। यहाँ पर इंग्लिश में अलग है कि amount spent on an advertisement campaign campaign the benefit of which likely to three years, मतलब अपन एक एडवर्टीजमेंट का खर्चा किया है ना, एक कैंपेन हमने चलाया, उस पर अपन ने विज्ञापन का व्यय किया और उस खर्चे का बेनिफिट अपने को आने वाले तीन सालों तक मिलना है। तो देखो पहली बात तो ना तो ये अपना आएगा तो ना है, ना ही ये अपना पूंजीगत होना है, इसे अपन करेंगे डेफर्ड, मतलब इसको तीन, इस खर्चे को तीन सालों में बांटेंगे, तो it is a deferred revenue expenditure guys, that's why option C हमारा बिल्कुल सही उत्तर है। हम इसको डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर बोलेंगे, हम इसको अस्थगित आयगत व्यय बोलेंगे। अगला प्रश्न आपके सामने, देखेंगे आप बच्चों, वही विज्ञापन पर व्यय राशि जिसका लाभ तीन वर्षों तक मिलेगा। अपन ने विज्ञापन पे कोई खर्चा किया जिसका लाभ आपको आने वाले तीन सालों तक मिलने वाला है, बोलो क्या मानोगे आप इसको? आस्थगित आयगत व्यय मानोगे। ऊपर नीचे हो गया क्वेश्चन। अगला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर, दसवां, पूंजीगत प्राप्तियां दर्शाती है। पूंजीगत प्राप्तियां दर्शाई जाती है, पूंजीगत प्राप्तियां कहां दर्शाई जाती है आपसे पूछा जा रहा है। कैपिटल रिसिप्ट दर्शाई जाती है लाभ हानि खाते में, चिट्टे में, व्यापार खाते में या पूंजीगत कोष में। बताइए बच्चों पूंजीगत प्राप्ति कहाँ आएगी? तो साहब पूंजीगत प्राप्ति जो आती है ना वो बैलेंस शीट में आती है। बैलेंस शीट में अपन दिखाएंगे पूंजीगत प्राप्तियों को, क्योंकि पूंजीगत प्राप्ति वो प्राप्ति होती है जो कभी कभार होती है, है ना, हर साल नहीं होती, तो इसको अपने को बैलेंस शीट में दिखाना होता है। ऑप्शन बी हम लोगों का बिल्कुल सही उत्तर है। अब मैं आपको एक बात बताना चाह रहा हूं कि अगर आप मध्य प्रदेश से हैं तो एमपी टेट के द्वारा फर्स्ट ग्रेड कॉमर्स निकाला गया है, एमपी टेट के द्वारा फर्स्ट ग्रेड इकोनॉमिक्स निकाला गया है। उसके बाद में हरियाणा में pgt commerce चल रहा है, केवीएस pgt commerce और केवीएस पीजीटी इकोनॉमिक्स, इतने सारे कोर्सेज चल रहे हैं। आप में से कोई भी विद्यार्थी अगर इन कोर्सेज की तैयारी कर रहा है ना और आप कंफ्यूज हो, कंफ्यूज क्यों हो कि यार कोर्स तो है, एग्जाम भी है, देना भी है, सिलेक्शन भी लेना है, टीचर भी बनना है और सरकारी नौकर बनना है, ये तो आपने ठान ली, पर आपका मन कंफ्यूज है। आप ये जानना चाहते हैं कि कौन है ऐसा जो आपको तैयारी कराएगा, हम कहाँ से कोर्स खरीदे, क्योंकि हम कोई भी यूट्यूब पे लेक्चर देखते हैं ना तो वो संस्थान तो बहुत सारे कोर्सेज कराते हुए नजर आ रहे हैं, हमको तो ना स्पेशलिस्ट से पढ़ना है। आई बात समझ में? तो उसके लिए आपको बिल्कुल भी चिंता नहीं करनी है। RPSC ADDA पूरे देश में एकमात्र ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर कॉमर्स के क्षेत्र में जो भी सरकारी वैकेंसी निकलती है उसकी तैयारी हम कराते हैं। अगर आप हमारे कोर्सेज को खरीदते हैं तो इसमें आपको मिलेंगे रिकॉर्डेड क्लासेस, साथ में आपको है ना हम लोग देंगे डाउट क्लियरिंग सेशन, उसके बाद आप लोगों को हिंदी माध्यम और इंग्लिश माध्यम में अलग से मिलेंगे नोट्स। आप लोगों को चैप्टर वाइज क्वेश्चन बैंक में हम हिंदी और इंग्लिश में अलग अलग देने वाले हैं। सबसे बड़ी बात कि हमारे यहाँ पे पंद्रह से भी अधिक chartered accountant, company secretary, PhD holder, assistant professor की टीम के द्वारा पढ़ाया जाता है और इसलिए हम गर्व से कहते हैं कि हमारे यहाँ पे विषय के विशेषज्ञ पढ़ाते हैं। हमारे यहाँ पे एक सब्जेक्ट एक ही टीचर पढ़ाएगा और ऐसा नहीं है कि एक टीचर आपको ढेरों सब्जेक्ट पढ़ाते हुए मिलेगा। हम जनरल फिजिशियंस पे विश्वास नहीं रखते, एक्सपर्ट पे विश्वास रखते हैं और इसी कारण से RPSC ADDA से हजारों बच्चों ने क्लासेस ली है और काफी बच्चों की सरकारी नौकरी उन लोगों को प्राप्त हो चुकी है। क्योंकि हम सब यही जानते हैं कि अगर आपके अंदर जोश है सरकारी नौकरी पाने का तो हमारी पूरी टीम में जुनून है आपको सरकारी नौकरी दिलाने का। तो आज ही आप अपना मोबाइल उठाएं, मेरी बातों से संतुष्ट नहीं हुए कोई दिक्कत नहीं है, हमारी हेल्पलाइन नंबर पे कॉल करें, अपने सारे प्रश्नों के जवाब आप प्राप्त करने के बाद अगर आपका दिल ऑल इज वेल कहे ना तो जाके आप कोर्स खरीदिएगा, ठीक है, बाकी मत लीजिएगा। अगला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर यह रहा, नए उत्पाद को जारी करने हेतु विज्ञापन व्यय।
कोई नया उत्पाद है उसको जारी करना है और उसको जारी करने के लिए केवल विज्ञापन व्यय, भारी विज्ञापन व्यय नहीं है, ओनली फॉर विज्ञापन व्यय, तो एडवर्टीजमेंट एक्सपेंसेस आयगत व्यय कहलाएगा, रेवेन्यू एक्सपेंस कहलाएगा, ठीक है। तो पूंजीगत व्यय बोलोगे या आयगत व्यय बोलेंगे? आयगत। मैं इसको स्थगित आयगत कब बोलता, मैं इसको डेफर्ड कब मानता डियर? जब यहां पे लिखा होता भारी विज्ञापन व्यय, हैवी एडवर्टीजमेंट एक्सपेंस लिखा होता ना गाइस, तो मैं इसको स्थगित मानता। अभी अपने को इसको रेवेन्यू मानने का है, ठीक है। अगला प्रश्न, एक कंपनी ने बाजार में नए उत्पाद को लाने पर विज्ञापन व्यय के पांच करोड़ रुपए खर्च किए हैं, यह व्यय कौन सा होगा? इंग्लिश देखो, a company incurred rupees five crore on massive advertisement campaign at the timing of launch of a new product in the market, this expenditure is है। तो बेटा यहाँ पे ना, यहाँ पे देखो, यहाँ पे मैसिव एडवर्टीजमेंट लिखा हुआ है ना, तो यहाँ पे मैसिव की जगह भारी विज्ञापन व्यय लिखना है ना, हिंदी में भारी लिख दीजिएगा, तो भारी विज्ञापन व्यय कर दिए। भारी विज्ञापन व्यय मतलब बहुत बड़ी मात्रा में किया गया विज्ञापन व्यय, जिसका लाभ अपने को प्रारंभ में नहीं मिलेगा, आने वाले कई वर्षों तक मिलेगा। इसी कारण से अपन इस खर्चों को पता क्या करते हैं, एवरी ईयर थोड़ा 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 करके राइट ऑफ करते हैं। जैसे पांच करोड़ का खर्चा है, ठीक है, और मैं मानता हूं कि इसका इसका लाभ मुझे आने वाले पांच साल मिलेगा, तो मैं प्रतिवर्ष खर्चा कितना मानूंगा, एक करोड़। तो इसे अपने को क्या करना चाहिए, अस्थगित मान लेना चाहिए। तो it is a deferred revenue expenditure, तो अपन इसको डेफर्ड रेवेन्यू Expenditure मानेंगे और ऑप्शन सी पर आपको लगाना होगा ताला। तो यहाँ पे जो विद्यार्थी आंसर दे रहे हैं बहुत खुशी की बात है। लाइक करने में कंजूसी मत कीजिए, क्योंकि पेड क्लासेस में टीचर को चाहिए होती है फीस और फ्री क्लासेस में टीचर को चाहिए होते हैं लाइक। तो बस अब आप लोग फ्री क्लासेस ज्वाइन कर रहे हो तो आप अपना जीवन का एक सेकंड निकाल के केवल बटन दबाना है, लाइक करना है। अगला प्रश्न आपके सामने कि स्टेशनरी में कागज क्रय किए, स्टेशनरी में कागज क्रय किए मतलब paper purchase for use as stationery. हाँ, हिंदी में कुछ अर्थ का अनर्थ हो गया, इंग्लिश देखो, पेपर परचेज किए for use as stationery, purchase किए हमने पेपर, तो बताओ पेपर परचेज कर रहे हैं तो ये अपनी असेट्स तो हुई नहीं, खर्चा ही हुआ ना, रेवेन्यू एक्सपेंस हुआ। स्टेशनरी का व्यापारी है तो स्टेशनरी खरीदेगा ना, कागज का खरीदेगा और उसको बेचेगा, तो कागज खरीदना उसको बेचना तो माल हो गया ना बेटे, माल हो गया तो ये अपने लिए कौन सा खर्चा हुआ गाइस, रेवेन्यू Expenditure हो गया। तो अपने को ऑप्शन बी पे टिक लगाना है, ऑप्शन बी हमारा बिल्कुल सही आंसर है, आयगत व्यय। अगला प्रश्न आपके सामने, निम्न में से कौन सा पूंजीगत प्राप्ति का उदाहरण है? इनमें से कौन कैपिटल रिसीट है? ऑप्शन ए स्थायी संपत्ति की विक्रय की राशि, बिल्कुल, क्योंकि हम तो हमारे व्यापार में माल को बेचते हैं, माल बेचना अपना व्यापार है, संपत्ति बेचना व्यापार नहीं है, तो ये कभी कभार ही बेचेंगे, कभी कभार बेचेंगे तो इससे जो प्राप्ति होगी वो पूंजीगत प्राप्ति होगी। संस्था से प्राप्त ऋण, ये भी पूंजीगत प्राप्ति है। विनियोगों का विक्रय, आपने इन्वेस्टमेंट बेचे, इन्वेस्टमेंट बेच के जो पैसा आया ना, ये भी आपका कैपिटल रिसिट है। इसी कारण से उपरोक्त सभी हमारा बिल्कुल सही उत्तर होगा। तो आपको उपरोक्त सभी पर लॉक लगाना है। इंग्लिश में देखोगे तो which of the following is are an example of capital receipt, इनमें से कौन सा कैपिटल रिसिट का एग्जांपल है? तो sale proceed of fix asset, अगर आप असेट्स को बेच रहे हो उससे जो पैसा आ रहा है ना, तो ये आपकी कैपिटल रिसिट होगी। Loan raised from financial institutions, financial institution से लोन लिया आपने, it is also capital receipt. Sale of investment, investment को बेच के जो पैसा आया ये भी कैपिटल रिसिट है। दैट्स वाई ऑप्शन डी हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, all of the above. Next, स्थायी संपत्ति के अधिग्रहण हेतु व्यय जो व्यवसाय में आय प्राप्ति हेतु निरंतर प्रयुक्त होती है, ठीक है, शुद्ध हिंदी ज्यादा हो गई, इंग्लिश देखते हैं। All expenditure which result in the acquisition of permanent asset which are intended to be con, uh, continue, continue used in the business for the purpose of earning revenue। बिल्कुल सिंपल सी बात है, ऐसी असेट जो हम बिजनेस में लंबे वर्षों तक उपयोग में लेते हैं, जिससे हमको लंबे समय तक रेवेन्यू मिलती है, क्या बोलोगे आप उसको, क्या मानोगे आप उस खर्चे को, बताओ गाइस, पूंजीगत व्यय मानेंगे अपन। ऑप्शन ए हमारा बिल्कुल सही आंसर है। एक्चुअली क्या होता है, हम लोग काले अंग्रेज होते हैं। काले अंग्रेज का मतलब मैं आपको बताना चाहूंगा कि हमें शुद्ध हिंदी बिल्कुल समझ में नहीं आती है और हमें शुद्ध इंग्लिश भी समझ में नहीं आती है। हम जब शुद्ध हिंदी में प्रश्न पढ़ते हैं तो हमारा दिल कहता है कि यार इंग्लिश में क्या होगा, अगर अपन शुद्ध इंग्लिश में प्रश्न पढ़ते हैं तो हमारा दिल कहता है कि यार हिंदी क्या होगी। इसीलिए पेपर वाले क्या करते हैं, हिंदी और इंग्लिश दोनों में आपको क्वेश्चन देते हैं। सर ये एमपी टेट कॉमर्स के लिए भी है ना? बिल्कुल है, दौड़ कर है, चाहे वो एमपी टेट हो, चाहे पीजीटी हरियाणा हो, चाहे केवीएस हो, चाहे पीजीटी, चाहे केवीएस का pgt commerce हो, सिलेबस तो वही है ना, चैप्टर तो वो के वही है, क्वेश्चंस तो वो के वही है, बिल्कुल है। आप आराम से ज्वाइन कर सकते हो, आराम से इन क्लासेस को देख सकते हो। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सा शुद्ध लाभ को कम दर्शाता है? मतलब इनमें से ऐसा क्या है जो नेट प्रॉफिट कम दिखाएगा? देखो, कृत्रिम संपत्तियों का अपलेखन, मतलब फिक्टिशियस असेट्स जो होती है ना उसको राइट ऑफ करना, पूंजीगत व्यय को आयगत व्यय मानना, आयगत व्यय को पूंजीगत व्यय मानना और सामान्य संचय का निर्माण करना। बताइए निम्न में से कौन सा शुद्ध लाभ को कम दर्शाता है? इनमें से कौन, which one of the following will lead to under statement of net profit, इसमें से कौन सा नेट प्रॉफिट को अंडर स्टेटमेंट करता है? एक काम करते हैं, हिंदी में नहीं इंग्लिश में देखो, which one of the following will lead to under statement of net profit, इनमें से कौन नेट प्रॉफिट को कम करता है? तो क्रिएशन ऑफ जनरल रिजर्व, ठीक है, treating the capital expenditure as revenue expenditure, देखो नेट प्रॉफिट को कम करता है, तो देखो इसका नेट प्रॉफिट से कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि ये ना ये तो नेट प्रॉफिट के बाद की कहानी है। कैपिटल एक्सपेंडिचर को रेवेन्यू मानना मतलब पूंजीगत को आयगत मान रहे हो, मतलब असेट्स को आप पीएनएल में ले जा रहे हो तो नेट प्रॉफिट को कम कर देगा ये। ऑप्शन बी हमारा बिल्कुल सही आंसर होगा। तो इसका जो उत्तर होगा वो होगा पूंजीगत व्यय को आयगत व्यय मानना, समझ गए। और यहाँ पे कृत्रिम संपत्तियां नहीं है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर, अगला प्रश्न सभी लोग ध्यान से देखेंगे। निम्न में से किसे आयगत व्यय माना जा सकता है? इनमें से आप किसको आयगत व्यय मानोगे? इनमें से आप किसको रेवेन्यू Expenditure मानोगे? उत्पादकता बढ़ाने हेतु चुकाया गया रख रखाव व्यय, कार के गियर बॉक्स की मरम्मत जिससे उसका जीवन बढ़ गया, पूर्ण मरम्मत व्यय जो उसके मूल्य का 20% है जिससे उसकी कार्य क्षमता में वृद्धि हो रही है, या मशीन की कार्यशील क्षमता को बनाए रखने बनाए रखने हेतु छोटे हिस्से को बदलना। तो बच्चों देखो, सिंपल सी बात, उत्पादकता बढ़ रही है मतलब प्रॉफिट बढ़ रहा है, कैपिटल Expenditure हो गया। जीवन बढ़ गया मतलब कि प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ गई, कैपिटल Expenditure. उसके बाद में कार्य क्षमता बढ़ गई मतलब प्रॉफिटेबिलिटी इंक्रीज हो गई, कैपिटल Expenditure. कार्यशील क्षमता को बनाए रखना है, बनाए रखना मतलब मेंटेन करना, मेंटेन करने के लिए किया गया खर्चा रेवेन्यू Expenditure कहलाता है। ऐसा खर्चा जो हमारी मशीनों को मेंटेन रखता है ना, उसे अपन रेवेन्यू Expenditure कहते हैं। तो complete the overhaul of a machine, तो इंग्लिश में तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप देखोगे expenditure by way of maintenance that has increase the productivity, या फिर repair of a gear box in car that has enhance its operational life, या फिर complete overhaul of a machine spending around 20% of its value, और डी ऑप्शन यहाँ पे गायब है, तो जो डी ऑप्शन होगा वही इसका आंसर होगा। That's why option D हम लोगों का बिल्कुल सही और बिल्कुल करेक्ट आंसर है। तो बच्चों 17 क्वेश्चन मैंने आप लोगों को कराए, बाकी तीन क्वेश्चंस आप लोगों के लिए होमवर्क रहेंगे, तो आप इसको होमवर्क करिएगा। मैं आपको फीस बता देता हूं, अगर आप MP TET first grade commerce की तैयारी हमारे यहाँ से करोगे, टू ट्रिपल नाइन का कोर्स आपको वन फोर डबल नाइन में मिलेगा। फर्स्ट ग्रेड इकोनॉमिक्स करोगे two triple nine, one four double nine मिलेगा। अगर आप Haryana pgt commerce करते हो टू ट्रिपल नाइन आपको वन फोर डबल नाइन मिल रहा है। केवीएस pgt commerce कर रहे हो टू ट्रिपल नाइन आपको वन फोर डबल नाइन मिल रहा है। अगर आप केवीएस pgt इकोनॉमिक्स कर रहे हो तो टू ट्रिपल नाइन का कोर्स आपको टू फोर डबल नाइन में मिल रहा है। तो आज ही अपना मोबाइल उठाएं, एप्लीकेशन डाउनलोड करें, कोर्स परचेस करें, अपनी तैयारी चालू करें और इस बार 2023 में सरकारी नौकरी पाने के लिए शपथ ले लें। ठीक है, चलिए तो लेता हूं मैं आप लोगों से फाइनली इजाजत। Thank you so much guys for watching this class, बहुत बहुत धन्यवाद। अंत में कहना चाहूंगा कि जिनको अपने काम से मोहब्बत होती है, जिनको अपने काम से मोहब्बत होती है, फिर उनको फुर्सत कभी नहीं मिलती है। ठीक है बच्चों, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, नमस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद, बाय बाय।